इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फाइलम Ctenophora और Platyhelminthes को। तो पहले हम डिस्कस करने वाले हैं फाइलम Ctenophora को। खास कुछ लंबा फाइलम नहीं है इसमें, इसको कंप्लीट करेंगे और साथ में फोकस करेंगे कुछ जो इंपॉर्टेंट इसके अंदर लाइंस एंड टॉपिक्स हैं उन पे हम मेन फोकस रखेंगे। तो देखिए एक एक चीज़ को हमें समझना ज़रूरी है। तो पहले स्टार्ट कर रहे हैं इसके नाम से कि नाम का मतलब क्या है, कि नाम का मतलब पता लग जाए तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। तो दो तीन फीचर्स तो नाम से निकल जाते हैं। तो Ctenophora, तो Ctenophora जो है ग्री, दो ग्रीक वर्ड से मिलके बना है। इससे आया है कैस्टोस जिसका मतलब कॉम्ब, और फोरोस मीन्स बीयरिंग, मीन्स ऐसे एनिमल जिनके ऊपर क्या पाए जाते हैं, कॉम्ब प्लेट्स पाई जाती हैं, कॉम्ब्स पाए जाते हैं। ठीक है, ये किस तरीके से, जैसे आपने जैसे आपने क्या है कि जैसे खरबूज यानी कि मस्क मेलन देखा होगा, उसके ऊपर क्या रहती है, इस तरीके से ऐसे लाइन्स ही रहती हैं ऐसे। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर क्या रहती हैं, कॉम्ब प्लेट की रोज पाई जाती है। टोटल एट, आठ रोज पाई जाती है, चार बनी है, चार पिछली तरफ मान लीजिए। तो यहाँ पर क्या है कि कंघे की तरह क्या है, ये आठ प्लेट्स पाई जाती है यहाँ पर। ठीक है, आठ प्लेट्स पाई जाती हैं, कॉम्ब प्लेट्स पाई जाती हैं, जो कि जो कि इनके लोकोमोशन, इनके चलने में, एक जगह से दूसरी जगह जाने में हेल्प करता है। ठीक है, बॉडी इनकी ट्रांसपेरेंट होती है और जेली जाए, जेली जैसी, जेली आपको पता है किस तरीके से होता है जेली, तो इस तरह जेली की तरह होती है, ट्रांसपेरेंट होती है। और ऊपर की तरफ, बॉडी के ऊपर की तरफ, जैसे हमारी बॉडी पे हेयर होता है, ऐसे इनकी बॉडी के ऊपर क्या है, इस तरह की प्लेट्स पाई जाती हैं, आठ रोज पाई जाती हैं, लाइंस पाई जाती हैं इन तरह की। इसीलिए इनसे लोकोमोशन होता है, हेल्प मिलती है लोकोमोशन में। इसीलिए इनकी प्रेजेंस के कारण इनको क्या बोलते हैं, Sea walnuts या फिर Comb jellies इनको कहा जाता है। ठीक है, ये तो इसके नाम का मतलब था और एक दो फीचर भी यहाँ से हमारा निकल के आया। ठीक है, उसके बाद देखते हैं कि हैबिटेट, हैबिटेट का मतलब कहाँ पर रहते हैं, रहना कहाँ पसंद करते हैं। तो देखिए एक्सक्लूसिवली मैरीन यानी कि जो है समुद्र के अंदर मिलते हैं, यहीं पर मिलेंगे। और पिलेजिक, पिलेजिक का मतलब क्या होता है, समुद्र के जो वाटर सरफेस है ऊपर की तरफ, उसके आसपास ये मिलेंगे तैरते हुए। जैसे हम बोलते हैं कि समुद्र के बिल्कुल बॉटम पे ओशियन जो होता है, सी, तो उसमें बॉटम पे जैसे स्टारफिश होती है तो ज़मीन से लग के वो रहती है, उनके आसपास वो मिलती है। लेकिन कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं कि जो ज़मीन, जो वाटर पे ऊपर की तरफ, सरफेस के ऊपर की तरफ रहना या वहाँ पर तैरना पसंद करते हैं, वहीं पर वो रहते हैं, तो उनको पिलेजिक बोलते हैं। और जो बिल्कुल बॉटम पे रहते हैं उनको बेंथिक बोलते हैं। तो ये कैसे पिलेजिक एनिमल्स हैं। Body organisation, symmetry, germ layer और एक आता है सिलोम। ठीक है, तो ये सब क्या है, ये हर एक ग्रुप में आपको देखने को मिलेगा, फाइलम में देखने को मिलेगा। इसका कोई खास कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए इसमें याद करने को। आपको सिर्फ क्या याद रखना है, दो तीन चीज़ें याद रखनी है कि भाई जैसे हम बात करते हैं बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में टिश्यू लेवल। तो पहला ग्रुप था पोरीफेरा, दूसरा निडेरिया था और तीसरा ये रहा। यहाँ पर भाई सीक्वेंस चलना है, पहले में सेलुलर लेवल था, दूसरे में टिश्यू लेवल है और ये भी टिश्यू लेवल है, ठीक है, Ctenophora में। उसके बाद में जितने भी आएंगे वो सब क्या भाई, अगले वाला ऑर्गन लेवल, उससे अगले वाला ऑर्गन सिस्टम लेवल। तो आपको सीक्वेंस याद रखना है फाइलम का और ये चीज़ें याद रखनी है। आपको याद रखना है कि Ctenophora और निडेरिया के फीचर्स इन चारों में लगभग एक जैसे हैं, ठीक है। वहाँ पर रेडियल सिमेट्री, यहाँ पर भी रेडियल सिमेट्री, वहाँ पर यानी कि सिलेंट्रेटा में वहाँ पर एसिलोमेट होते हैं, ये भी एसिलोमेट होते हैं, इनमें भी सिलोम नहीं पाया जाता। वो भी डिप्लोब्लास्टिक है, ये भी डिप्लोब्लास्टिक है। लेकिन इनसे आगे जब ऑर्गेनिज्म आएंगे अगली क्लास जैसे Platyhelminthes आएगी तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, वहाँ पर देखिए सिमेट्री जो हो जाएगी वो बाइलेटरल हो जाएगी। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन टिश्यू के बाद में ऑर्गन आता है, जर्म लेयर वहाँ पर वहाँ पर डिप्लोब्लास्टिक हो जाएगी, और जो सिलोम है वो एसिलोमेट होते हैं वहाँ, मतलब सिलोम वहाँ पर भी नहीं पाया जाता। तो एक सीक्वेंस है आपको याद रखना है। पहली बार जो सिलोम आएगा स्कैटर्ड फॉर्म में वो एस्केलमिन्थीज यानी नीमेटोडा में आएगा। तो आपको अलग अलग चीज़ें याद रखनी है कि भाई सिलोम के लिए आप एस्केलमिन्थीज को याद रखो कि उससे पहले नहीं है और उसके बाद में सब में है। ऐसे ही आपको याद रखना है कि भाई जो सिमेट्री है वो रेडियल सिमेट्री यहाँ तक Ctenophora में है, उसके बाद में बाइलेटरल हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से ग्रुप को याद रखें कि इसके बाद में ये है, तो आपको चीज़ें आसान हो जाएंगी, ठीक है। जैसे जर्म लेयर की बात करते हैं तो जर्म लेयर क्या है कि Ctenophora तक क्या है, डिप्लोब्लास्टिक है, इसके आगे कितने कैसे हो जाएंगे सब ग्रुप में, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप याद रखें। सिलोम जो है यहाँ पर भी एसिलोमेट यानी कि ये नहीं पाया गया। एस्केलमिन्थीज में पहले सीडोसिलोम आएगा, स्कैटर्ड पाउच की फॉर्म में आएगा, और उसके बाद में सभी में क्या आएगा, सिलोम कंप्लीट आ जाएगा, यूसिलोमेट आएगा। अब ये सिमेट्री जो है सब में क्या आ जाएगी आगे, बाई बाइलेटरल सिमेट्री। बस आखिरी में जो एक वो ऑर्गेनिज्म आएगा इकाइनोडर्मेटा का, वो फिर कैसा है, वो सिर्फ डिस्क शेप का हो जाएगा, छतरी जैसे हो जाएंगे, तो फिर उनकी में क्या आ जाएगा, छतरी जैसे में याद रखेंगे, फिर रेडियल, तो एक उसमें रेडियल है, बाकी सब में सेम ये रूल काम करेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप ट्रिक से इनको याद रख सकते हैं। तो ये तो रहे आपके यहाँ तक। डाइजेशन की बात करते हैं इसमें तो कैसा है, एक्स्ट्रा और इंट्रासेलुलर, यानी कि बॉडी के अंदर जो गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी पाई जाती है, यहाँ के आसपास क्या है, इनका माउथ पाया जाता है, इससे क्या होता है, बॉडी के अंदर खाना जाता है, बॉडी के अंदर खाना जाता है इनके। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा सेलुलर यानी कि सेल से बाहर, क्योंकि ये कैसे होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो डिप्लोब्लास्टिक में हम क्या कह सकते हैं, एक आउटर लेयर है, एक्टोडर्म है, और अंदर की तरफ क्या है, अंदर की तरफ तरफ एंडोडर्म है, और बीच में क्या रहता है, मीजनकाइम रहता है, नॉन सेलुलर मीजनकाइम रहता है, जिसमें अलग अलग टाइप की सेल्स प्रेजेंट रहती हैं, ठीक है। इस तरीके से इसमें रहता है। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि जो जो डाइजेशन है वो सेल के अंदर भी हो सकता है और सेल से बाहर भी हो सकता है। सेल के अंदर होगा तो हम बोलते हैं क्या कि एक्स्ट्रा सेल, बाहर होगा तो एक्स्ट्रा सेलुलर, और सेल के अंदर होगा तो इंट्रा सेलुलर डाइजेशन कहा जाता है, ठीक है। अब बात ये आती है कि स्केलेटल यानी जो कंकाल होते हैं हमारे में हड्डियां हैं, ठीक है, बोन्स है, कार्टिलेज है, रेस्पिरेटरी और एक्सक्रीटरी सिस्टम क्या यहाँ पर होते हैं? नहीं, यहाँ पर ये तीनों एब्सेंट होते हैं, ठीक है। लोकोमोशन की बात की थी कि एट सीलियरी कॉम्प्लेट्स, जो सीलियरी यानी कि सीलिया से लगी हुई जैसे कॉम्प्लेट है, इस तरह आठ की बात करी थी हमने, उसके ऊपर पाई जाती है, ठीक है, उनके ऊपर पाई जाती है। इनसे क्या होता है, कॉम्प्लेट से ये कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन यानी कि अपना मूवमेंट दिखा सकते हैं। न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो कार्निवोरस मांसाहारी है, ठीक है। इसके लिए क्या पाए जाते हैं, इनकी बॉडी पे लंबे लंबे दो टेंटिकल्स पाए जाते हैं, बॉडी पे दो टेंटिकल्स पाए जाते हैं ऐसे लंबे लंबे, और उसके ऊपर उसके ऊपर क्या भाई सीलिया सी लगी रहती हैं इस तरीके से, ठीक है। और बॉडी इसकी टेंटिकल्स के अंदर ही क्या है, इन्हीं तरीके से क्या रहती हैं, इन टेंटिकल्स पे स्पेशल टाइप की अधेसिव सेल्स लगी रहती है। अधेसिव का मतलब चिपकाने वाली। जैसे मान लीजिए एक चाबुक लिया, चाबुक पे कुछ गोंद लगाया हुआ है, गम लगाया हुआ है, उसको आप फेंकते हो पेपर के टुकड़ों पे, तो पेपर के टुकड़ों को पकड़ के खींच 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 के वो लेके आएगा। तो ऐसे ही टेंटिकल्स होते हैं, यहाँ पर टेंटिकल्स होते हैं, दो टेंटिकल्स हैं यानी कि एक पेयर है, मतलब दो टेंटिकल्स हैं, उनके ऊपर क्या मिलती है, लासो सेल्स पाई जाती हैं जो कि अधेसिव सेल्स हैं, ठीक है। यानी कि ये क्या करेगी, जो जो फूड है या प्रे शिकार है उसको पकड़ के पकड़ के क्या करेंगे, इसको लाएंगे और अपने माउथ में ऐसे डाल देते हैं, यानी कि कैप्चरिंग द फूड या कैप्चर द प्रे, इसका ये काम करते हैं, शिकार को पकड़ने का काम करते हैं। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर बेटा लासो सेल्स पाई जाती हैं और Ctenophora सॉरी सिलेंट्रेटा यानी कि निडेरिया के अंदर क्या थी, नीडोब्लास्ट थी। जो टेंटिकल्स के अंदर वहां पर क्या थी, नीडोब्लास्ट थी, स्टिंगिंग सेल, डंक मारने वाली सेल, वहां पर थी डंक मारने वाली सेल। और यहाँ पर कौन सी है, लासो सेल्स। यहाँ पर टेंटिकल्स के अंदर लासो सेल्स है जो अधेसिव सेल्स है, जो कैप्चर करेगी ये भी फूड को, वो क्या थी, वहां पर थी टेंटिकल्स में, वहां पे माउथ के आसपास बहुत सारे टेंटिकल थे, यहाँ दो टेंटिकल है, वहां पर टेंटिकल में नीडोब्लास्ट थी, स्टिंगिंग डंक मारने वाली सेल, यहाँ पे लासो सेल्स है, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट आता है बायोलुमिनेसेंस, ये प्रॉपर्टी चमकने वाली प्रॉपर्टी पाई जाती है। इसको क्या बोलते हैं भाई, जब भी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म चमकता है, अंधेरे में चमक दिखेगा चमकता हुआ, ठीक है, जैसे जुगनू होते हैं, तो इस तरीके से जो जो अंधेरे में चमकने का चमकता जो है, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म चमकता है, उसकी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, उस प्रॉपर्टी को बायोलुमिनेसेंस बोलते हैं, जो कि इस फाइलम में पाई जाती है। रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो बाइसेक्सुअल यानी कि हर्माफ्रोडाइट, मेल और फीमेल एक ही जगह पाए जाएंगे। एनसीईआरटी ने लिखा है कि सेक्सेस आर नॉट सेपरेट, यानी कि सेक्सेस अलग अलग पे नहीं होंगे, एक पे ही होंगे। नॉट सेपरेट का मतलब बाइसेक्सुअल, ठीक है।
ओनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी कि ए सेक्सुअल फ्रेगमेंटेशन, इससे रिप्रोडक्शन नहीं होगा यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही गैमीट फॉर्मेशन करके ही ये करेंगे। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल यानी कि समुद्री पानी में होगा, ओशियन मेरीन वाटर है उसके अंदर होगा, बॉडी के अंदर नहीं होगा फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन बाहर हो रहा है और डेवलपमेंट भी वहीं होगा, लार्वा बनेगा। और जब भी लार्वा बनेगा तो हम क्या बोलते हैं उसको कि इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है। अभी डायरेक्ट इनडायरेक्ट को समझना है तो आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे आदमी का बच्चा होता है तो बिल्कुल वो आदमी के जैसा ही लगता है, वो सेम, बस साइज़ छोटा है, उसके दो हाथ दो पैर सेम वही ऑर्गन है जो एक एक एडल्ट में होते हैं। लेकिन जब एक लार्वा, तो यहाँ पर इस डेवलपमेंट को क्या बोलते हैं, बस वो सीधा बड़ा हो रहा तो उसको डायरेक्ट बोलते हैं। लेकिन जब एक लार्वा बनता है, जैसे मेंढक है, मेंढक का लार्वा है, पानी में तैरता है, मेंढक पानी और उसमें रह सकता है, तो लार्वा बिल्कुल अलग होता है एडल्ट से, और उसके अंदर क्या होती है, एक पूंछ पाई जाती है। मेंढक में पूंछ नहीं होती, लेकिन उसके लार्वा में पूंछ होती है। मेंढक का लार्वा थोड़ा ट्रांसल्यूसेंट या ट्रांसपेरेंट सा होता है, मेंढक ऐसा नहीं होता। तो बिल्कुल क्या है, अपने एडल्ट से बिल्कुल अलग होता है, मेल खाता ही नहीं है। अब उस लार्वा में मेटामॉर्फोसिस होगी, हिंदी में बोलते हैं कायांतरण, काया का, काया मतलब बॉडी, बॉडी का रूपांतरण मतलब कि, मतलब कि ट्रांसफॉर्मेशन। तो उसमें क्या होगा, उसमें एक मॉडिफिकेशन होगी और एक क्या बनेगा, छोटे छोटे से आप देखते हो बरसात में मेंढक छोटे छोटे से रहते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो लार्वा से निकल के बड़े होके, मतलब मॉडिफाइड होके, मेटामॉर्फोसिस होके उनमें वो बने हैं छोटे से। हमारे में तो बच्चा डायरेक्ट आ गया, वहाँ पे बच्चा किस तरह से बना है, पहले लार्वा से बच्चा, अब वो धीरे धीरे बड़ा होगा, ठीक है। तो वहाँ पे मेटामॉर्फोसिस, तो उसने डायरेक्ट बच्चा नहीं बनाया, उसने पहले लार्वा बनाया, इसलिए लार्वा से बनेगा तो क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट। तो यहाँ पे लार्वा बनता है, सीडीपी लार्वा बनता है यहाँ पे, तो लार्वा से होगा तब बोलते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, और डायरेक्ट होगा तो सीधा क्या होगा, लार्वा नहीं बनेगा, ठीक है। एग्जाम्पल इसके एनसीईआरटी ने दिए हैं Pleurobranchia और Ctenoplana, ये दो एग्जाम्पल दिए। तो ये था आपका Ctenophora. अब बात करते हैं इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो अगला ग्रुप है वो है Platyhelminthes. तो Ctenophora के बाद में जो नेक्स्ट फाइलम आता है वो है Platyhelminthes. तो इसको देखते हैं एक एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट बातें इसके अंदर है सभी को हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए पहले नाम से ही स्टार्ट करते हैं कि नाम का मतलब क्या है, क्योंकि इससे फिर वही बात है कि हमें दो तीन करेक्टर्स के पता लग जाएंगे। देखिए Platyhelminthes, ये भी क्या है कि ये दो ग्रीक वर्ड से मिलके बना है। जैसे पहला है प्लेटीज, प्लेटीज का मतलब फ्लैट और हेलमेंथीज का मतलब होता है वोम्स, कीड़े, ठीक है। तो इसलिए इनको क्या बोलते हैं हम, Flat worms कहते हैं। फ्लैट वोम कैसे याद कर सकते हैं, प्लेटी, प्लेटी मतलब जैसे प्लेट होती है, प्लेट कैसी होती है, फ्लैट होती है, तो ऐसे याद कर, कर सकते हो। भाई अभी तो ये Platyhelminthes है तो आपको लग रहा होगा कि इसको कोई ट्रिक की बात ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब राउंड वोम आ जाएंगे, ठीक है, तो पता नहीं लगता है कौन सा राउंड वोम है और कौन सा फ्लैट वोम है।
तो कभी-कभी अगर कंफ्यूजन हो जाए तो आप इस तरीके से याद रख सकते हो कि प्लेटी, प्लेट कैसी होती है, फ्लैट होती है, तो उस तरीके से याद रख सकते हैं। Flat worms कहलाते हैं। Flat worms क्यों कहलाते हैं कि देखिए इनका जो डोर्सो वेंट्रली ये लिखा हुआ रहता है एनसीईआरटी में फ्लैटेंड बॉडी, इसका मतलब क्या है कि उसका डोर्सल और वेंट्रल, भाई देखिए डोर्सल मतलब जैसे हम बोलते हैं कि हमारा पीठ वाला एरिया है और हमारा फ्रंट वाला एरिया है, तो यानी कि उसके ऊपर का एरिया और नीचे का एरिया, यानी कि डोर्सल सरफेस और वेंट्रल सरफेस दोनों क्या हों, दोनों फ्लैट हों, दोनों कैसे हों, फ्लैट हों, उसको बोलते हैं। जैसे आपने इन-, इंची टेप देखा होगा या फिर कोई इस तरीके से फ्लैट, जैसे कॉपी ले लो आप, ऊपर से फ्लैट है नीचे से फ्लैट है, तो क्या है नोटबुक जो है ऊपर से फ्लैट नीचे से फ्लैट, तो बोलते हैं क्या डोर्सल सरफेस भी फ्लैट वेंट्रल सरफेस भी फ्लैट, इसलिए इनको क्या बोलते हैं, Platyhelminthes Flat worms कहा जाता है इसी वजह से। हैबिट एंड हैबिटेट, ठीक है, कहाँ रहते हैं, किस तरह का भाई इसका न्यूट्रिशन हो सकता है, कैसे हैं, तो मोस्टली एंडोपैरासाइट, यानी कि इस Platyhelminthes के जो एनिमल्स हैं वो मोस्टली एंडोपैरासाइट, यानी कि किसी ना किसी होस्ट की बॉडी के अंदर, देखो अगर ऊपर रहते जैसे जोंक आई आगे, ठीक है, जुए हैं, तो वो तो एक्टोपैरासाइट है, बॉडी के ऊपर रहते हैं। एक पैरासाइट ऐसे जो बॉडी के अंदर रहते हैं, वहां से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, उनको एंडोपैरासाइट बोलते हैं। और पैरासाइट में क्या होता है, होस्ट मरता नहीं है, ठीक है, प्रीडेशन जो होता है उसमें होस्ट मरता है, जैसे शेर ने आ, हिरन को खा लिया है तो उसमें होस्ट को मरना पड़ेगा, यहाँ पर होस्ट जिंदा रहता है, अगर होस्ट मर गया तो पैरासाइट ही मर जाता है, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं कि मोस्टली एंडोपैरासाइट है, बॉडी के अंदर रह के क्या करते हैं, डिजीज कर देते हैं, वहां से न्यूट्रिशन लेते हैं, ठीक है। And some are free living aquatic, यानी कि बहुत कम ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं इसके अंदर Platyhelminthes फाइलम के अंदर जो जो एक्वेटिक यानी कि पानी में भी रहते हैं, जो एक्वेटिक, लेकिन मोस्टली कैसे हैं, एंडोपैरासाइट है। तो एनसीईआरटी ने मेंशन किया हुआ है एंडोपैरासाइट, ठीक। जर्म लेयर्स ट्रिप्लोब्लास्टिक है, तीन होती हैं, यानी कि जर्म लेयर्स का ट्रिप्लोब्लास्टिक का क्या, एक्टोडर्म होगी, मीजोडर्म भी आ गई देखो यहाँ पे, और एंडोडर्म भी आ गई। तो ये बेटा ये पहला फाइलम हुआ अभी, जब अभी तक हमने तीन पढ़े पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, Ctenophora, उसमें पहला फाइलम है जिस जो ट्रिप्लोब्लास्टिक है। इससे पहले सब क्या थे, तीनों डिप्लोब्लास्टिक थे। अब यहाँ पे ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हुए भी इसमें सिलोम यानी कि ट्रू बॉडी कैविटी सिलोम नहीं बन रही है देखो अभी भी, क्योंकि भाई सिलोम के लिए क्या कंडीशन होती है कि मीजोडर्म होना जरूरी है। मीजोडर्म होते ही ऑर्गेनिज्म कैसा, ट्रिप्लोब्लास्टिक, क्योंकि दो तो पहले से थे ही। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हुए भी ये क्या है, एसिलोमेट बॉडी कैविटी नहीं बनी है इसके अंदर।
ठीक है, मेन कारण क्या है कि भाई फ्लैट बॉडी है, उसके कारण मेन कारण ये भी है। तो इसमें क्या है कि सिलोम नहीं पाया जाता। इसके बाद में जो हम पढ़ेंगे एस्केलमेंथीज निमेटोडा, उसके अंदर पहली बार ऐसा फाइलम आएगा जिसमें कुछ हद तक सिलोम बना है लेकिन कंप्लीटली नहीं बना, उसमें सीडोसिलोम कहेंगे। उसके बाद जितने भी आएंगे उनको हम कहेंगे ट्रू सिलोम वाले एनिमल, जितने भी लास्ट तक हम पढ़ेंगे फिर। ठीक, तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं। तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, ऑर्गन लेवल। तो देखिए इससे पहले क्या था, टिश्यू लेवल था। पोरीफेरा में सेलुलर लेवल, सिलेंट्रेटा और निडीरिया दोनों क्या हैं, एक जैसे लगते हैं, यानी कि बहुत सिमिलरिटी है उनके अंदर। सिलेंट्रेटा और Ctenophora में काफ़ी सिमिलरिटी होती है, ठीक है, तो उनके लगभग फीचर भी एक है। तो वहाँ पे टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन था, ठीक है। और जैसे सिलेंट्रेटा में देखा हमने डाइजेशन भी इनकम्प्लीट था, यानी कि एक ही ट्यूब थी फूड के लिए, चाहे वो खाए या निकाल ले, एक ही ओपनिंग होगी। तो जब एक ही ओपनिंग होती है तो क्या बोलते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम इनकम्प्लीट होता है तब, ठीक है। तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा, ऑर्गन लेवल है, ऑर्गन टिश्यू मिलके क्या है, ऑर्गेनाइज्ड हुए, ऑर्गन बना चुका। पहला ग्रुप आया ये भी जहां पर ट्रिप्लोब्लास्टिक और ऑर्गन लेवल पहली बार आए हैं, ठीक है। सिमेट्री बाइलेटरल, तो ये देखो ट्रिप्लोब्लास्टिक, ऑर्गन लेवल और बाइलेटरल सिमेट्री भी पहली बार आए हैं, ठीक है। इस ग्रुप से शुरू हुआ है Platyhelminthes से, लेकिन सिलोम अभी भी नहीं आया, ठीक है। अगर आपके इन इन टर्म्स में कोई डाउट है तो आई बटन में वीडियो आ, आ रही है बेसिक की, ठीक है, उसमें आप इनको समझ सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से कि क्या होता है इनका मतलब, सिलोम, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, सिमेट्री वगैरह सब के बारे में। लोकोमोटरी ऑर्गन की बात करते हैं, जैसे हमारे हमने बात की थी Ctenophora में इससे पहले, वहाँ पर लोकोमोशन के लिए क्या थे, एट कॉम्ब प्लेट्स थी, लेकिन यहाँ पर ये अब्सेंट है। लोकोमोटरी ऑर्गन क्या है, अब्सेंट होता है, लेकिन बोल रहे हैं कि अधेसिव ऑर्गन्स, ठीक है, किसी सरफेस से, बॉडी सरफेस से अटैच होने के लिए अधेसिव ऑर्गन जरूर प्रेजेंट है, जैसे कि hooks and suckers, hooks and suckers, लेकिन कहाँ मिलेंगे, सिर्फ पैरासिटिक फॉर्म में मिलेंगे। पैरासाइट जो होते हैं, और पैरासाइट कैसे बेटा, ये एंडो पैरासाइट, तो बॉडी के अंदर रहेंगे। जैसे हम बोलते हैं फीता कृमि, Tape worm, Taenia, ठीक है, ये कहाँ से आता है भाई, जो पिग का मीट खाते हैं जो आदमी, जो सही तरीके से अध कच्चा यानी कि अच्छी तरह से पका हुआ ना हो, तो वहाँ से इन्फेक्शन लग सकता है आदमी को। तो इंटेस्टाइन में रहते हैं, इंटेस्टाइन में क्या करते हैं, हुक सकर से, जैसे मान लीजिए इंटेस्टाइन की वॉल में ऐसे क्या करते हैं, अपना जो आगे का हेड होता है वो अंदर घुसा देते हैं ऐसे, और अपने हुक्स के थ्रू वो क्या करते हैं, अटैच रहते हैं। देखो हुक्स के, सिर्फ हुक क्या करता है, अटैचमेंट के लिए काम करता है, वो सकिंग नहीं करता है, वो अटैचमेंट के हुक लगा दिया उसने, ऐसे अटक गया, पूरी बॉडी ऐसे लंबी सी, भाई क्योंकि लंबी बॉडी होती है Taenia की, ठीक है, फीते की जैसी होती है, इंची टेप जैसा होता है, तो उसने इंटेस्टाइन में ऐसे घुसा दिया अंदर और पूरी बॉडी ऐसे ही रहती है। तो कोई भी चीज़ आएगी, खाना आ रहा है, पानी आ रहा है, तो उसके साथ बाहर निकलने का खतरा रहता है, लेकिन हुक फंसा हुआ है तो वो बाहर नहीं जाता। तो क्या है, अधेसिव ऑर्गन्स रहते हैं। और सकर्स क्या करते हैं, सकर क्या करते हैं, जैसे सक करते हैं ना स्ट्रो वगैरह के थ्रू कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं, ऐसे ही ये भी क्या है, सकर्स न्यूट्रिशन गेन करते हैं। देखिए खून नहीं चूसते हैं, खून नहीं चूस रहे हैं ये, ब्लड सकिंग नहीं है ये, ब्लड सकिंग वॉर्म नहीं है ये, ये कैसे वॉर्म्स है, सीधा न्यूट्रिशन लेते हैं बॉडी से। क्या करेंगे, सीधा सीधा न्यूट्रिशन। जैसे हमने खाना खाया, खाना जो खाया तो हमने डाइजेशन कर लिया, डाइजेशन करने के बाद में कंप्लीट साइट कहाँ, इंटेस्टाइन है हमारी, वहाँ से ब्लड के थ्रू क्या होता है, अब्जॉर्ब किया जाता है। तो ये ये इंटेस्टाइन में ही रहते हैं, वहाँ पे फंसे हुए रहते हैं, अपने हुक लगा के फंसे हुए रहते हैं। तो क्या करते हैं, वहाँ सीधा सीधा जो डाइजेस्टेड फूड पूरा डाइजेस्ट हो चुका उसको ऑब्जॉर्ब करते हैं। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि जो इनमें एंडोपैरासाइट जो होंगे इस ग्रुप के अंदर, उनके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होगा। क्यों? क्योंकि खुद पहले से ही ये जब जब बना बनाया डाइजेस्टेड फूड अब्जॉर्ब कर रहे हैं तो क्या मतलब है फिर डाइजेशन का, डाइजेस्टिव सिस्टम का, तो डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होगा फिर इसका मतलब। किसी किसी में होगा, यानी कि जो एंडोपैरासाइट होते हैं मोस्टली में क्या रहता है, जो एंडोपैरासाइट है इसके अंदर, उसके अंदर वो क्या करते हैं, फूड को डायरेक्टली अब्जॉर्ब कर लेते हैं। लेकिन कुछ एक जो ऐसे हैं कि जैसे मान लीजिए वो ब्लड सक करते हैं, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं। देखो हम बात कर रहे थे मोस्टली किसकी, Taenia की, लेकिन कुछ एक ऐसे भी जो जो ब्लड भी सक कर सकते हैं, तो उनमें डाइजेस्टिव सिस्टम हो सकता है, लेकिन कैसा होगा, इनकम्प्लीट। लेकिन मोस्टली कैसा रहता है, इनमें अब्सेंट होता है। जैसे Tape worm में कैसा है, अब्सेंट होता है, ठीक है। और Tape worm की याद रखना, सारे फीचर्स अलग हैं पूरे ग्रुप के, और एक्सेप्शन हमेशा कौन बनेगा, Tape worm बनेगा, ठीक है। मैं बात कर रहा था अभी जो उसकी बात कर रहा था कि अब्जॉर्ब करते हैं बना बना डाइजेस्टेड फूड, वो Tape worm की बात कर रहा था मैं, ठीक है। तो organ level, bilateral symmetry, locomotory organ की बात होगी। हुक्स और सकर्स आगे की तरफ रहते हैं, जैसे यहाँ पे अगला इसको पोर्शन है ये इस तरीके से रहता है, इसमें क्या होते हैं, यहाँ पर हुक्स पाए जाते हैं, ठीक है, हुक्स पाए जाते हैं, और ये क्या करते हैं, सक करते सीधा फूड को, ये Tape worm करता है ऐसे, ठीक है। बाकी जैसे इसमें लीवर, Liver fluke आएगा, तो Liver fluke कहाँ पे रहता है, ये शीप के लीवर में रहता है, जो शीप होती है ना भेड़, उसके लीवर में रहता है। खैर आगे देखते हैं, on the body wall of animals a thick cuticle is present, tegument कहते हैं। भाई देखिए, अगर ये हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में, एलिमेंट्री कैनाल में, इंटेस्टाइन में रह रहे हैं, तो हमारा डाइजेस्टिव जूस जो खाने को डाइजेस्ट करता है तो वो इनकी बॉडी को भी डाइजेस्ट कर सकता है। तो ऐसे केस में क्या करते हैं, हमारी बॉडी में बने भी रहें और इनको हमारे डाइजेस्टिव जूस से कोई नुकसान भी ना हो, उससे इनका डाइजेशन भी ना हो, उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए अपने बॉडी के ऊपर एक क्यूटिकल की लेयर इनके ऊपर डेवलप हो जाती है, जिससे वो डाइजेस्टिव जूस से बचे रहते हैं। खाना तो डाइजेस्ट होगा हमारा, लेकिन ये डाइजेस्ट नहीं होंगे। ऐसा मान लीजिए कि जैसे पेपर है, पेपर को पानी में डाल लेंगे तो गल जाता है, लेकिन उसके ऊपर लेमिनेशन करके, प्लास्टिक की लेमिनेशन करके तब पानी में डालोगे, उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला। तो ये वाला काम होता है यहाँ पे। तो क्या है, थिक क्यूटिकल पाई जाती है, ठीक है। जैसे प्लांट में देखा तो स्टोमेटा मतलब एपिडर्मिस के ऊपर पाई जाती है ट्रांसपिरेशन का लॉस कम करने के लिए, ठीक है। तो protect the parasite from the digestive enzymes of the host. आगे बात करते हैं तो क्या हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम जैसा कि बोला इनकम्प्लीट, यानी कि खाने के लिए इंजेशन और ईजेशन के लिए सिर्फ एक ही ओपनिंग होगी, एक ओपनिंग होगी, ठीक है, उसी को आप क्या माउथ कह लीजिए, और नॉर्मली कह देते हैं कि एनस एब्सेंट है, तो एक ही ओपनिंग है for both egestion and ingestion, एक ही ओपनिंग है, ठीक है। ब्लाइंड सैक भी वर्ड यूज करते हैं इसके लिए। यहाँ पे तो इनका इनकम्प्लीट है लेकिन अब्सेंट बिल्कुल, देखो टैप वोम में तो अब्सेंट ही होगी। तो मैंने पहले भी कहा है कि पूरी आ, इसके जब भी अगर एक्सेप्शन बनेगा इस ग्रुप का, जो भी हम फीचर बताएं, एक्सेप्शन अगर फॉलो नहीं करता रूल को तो वो Tape worm होगा, ठीक है। तो अब्जॉर्ब कुछ ऐसे हैं, absorb nutrients from the host of their body surface, कुछ तो भाई सकर से कर रहे हैं, कुछ ऐसे है कि अपनी बॉडी सरफेस से ही अब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। बॉडी सरफेस सिंपल डिफ्यूजन से क्या कर सकते हैं, बॉडी सरफेस से ही अब्जॉर्ब कर सकते हैं। स्केलेटल रेस्पिरेटरी सिस्टम एब्सेंट, जैसे Ctenophora में भी एब्सेंट था। क्या करेंगे भाई, जो स्केलेटल सिस्टम है उससे क्या क्या करेंगे, जब अंदर एंडोपैरासाइट, मोस्टली एंडोपैरासाइट है, बोल रहे हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम अब्सेंट है, एंडोपैरासाइट की बात कर रहे हैं, क्योंकि एनसीईआरटी ने क्या बोला, मैंने यहाँ पे जरूर लिखा है एक्वेटिक, लेकिन लेकिन एंडोपैरासाइट की बात हो रही है, क्योंकि एनसीईआरटी भी एंडोपैरासाइट की ही बात कर रही है यहाँ मोस्टली। तो अब्सेंट बोल रहे हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा है, अब्सेंट है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि एंडोपैरासाइट जो बॉडी के अंदर रह रहे हैं, जैसे हम बात कर रहे हैं Taenia सोलियम की या फिर Liver fluke की, तो उसके अंदर क्या है, जब रेस्पिरेटरी सिस्टम है ही नहीं तो इसका मतलब वहाँ पे रेस्पिरेशन जो होगा वो एनएरोबिक तरीके से वो कर सकते हैं, ठीक है। हाईली डेवलप, ऐसा नहीं कि भाई लंग्स गिल्स इस तरीके से प्रेजेंट है, है ही नहीं, एनारोबिक रहते हैं, ऑक्सीजन वगैरह की जरूरत ही नहीं है इनको, क्योंकि भाई बना बनाया फूड जो मिल रहा है तो उसको क्या करना है, एनारोबिक तरीके से क्या करते हैं, ऑक्सीजन की हेल्प से नहीं, एनारोबिक तरीके से क्या करते हैं, जैसे ग्लूकोज ऑक्सीडाइज करते हैं तो ऐसे ग्लूकोज को एनारोबिक तरीके से क्या करते हैं, ये ऑक्सीडाइज करते हैं, ठीक है, उससे एनर्जी निकालते हैं। एक्सक्रीशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाय बाय फ्लेम सेल्स। तो फ्लेम सेल्स कहाँ पर मिलती हैं, पहले ही बोला कि देखिए जैसे हम बोलते हैं कि बॉडी के अंदर एक्सक्रीशन के लिए, जैसे हमारे अंदर किडनी है, ऐसे ही इनके अंदर क्या पाई जाती है, बॉडी में फ्लेम सेल्स पाई जाती है। मान लीजिए इस तरीके की फ्लेम सेल्स है, तो फ्लेम सेल के अंदर क्या पाया जाता है, क्यों बोलते हैं फ्लेम सेल्स इनको, इनके फ्लेम सेल्स, भाई जो सेल है तो सेल के अंदर क्या होगा, न्यूक्लियस होगा, साइटोप्लाज्म होगा, क्योंकि सेल ही तो है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, इस तरीके से क्या निकलते हैं, कुछ फ्लैजला निकलते हैं, ऊपर से ऐसे फ्लैजला निकलते हैं और ये इस तरीके से हिलते हैं, और ऐसा लगता है देखने में ये हिलते रहते हैं, वाइब्रेट करते रहते हैं फ्लैजला।
ठीक है, ये इस तरीके से हिलते हैं, हिलते वैसे लगता है जैसे जैसे आपने आग जलती हुई देखी है, मोमबत्ती में जैसे आग जलती है तो लोग किस तरीके से हिलती रहती है, ऐसे ऐसा लगता है जैसे आग लग रही हो यहाँ पे, तो इसलिए क्या बोलते हैं, फ्लेम सेल्स, हिंदी में ज्वा ज्वाला कोशिकाएं बोलते हैं। ठीक है, साथ एक तो एक्सक्रीशन करते हैं, एक्सक्रीटरी फूड आता है इस तरीके से इसके अंदर, एक्सक्रीशन, एक्सक्रीटरी फूड जो मट फ्लूइड है उसको बाहर निकालते हैं। साथ में क्या है, ऑस्मो रेगुलेशन का भी काम करते हैं। ऑस्मो रेगुलेशन का क्या मतलब है, वाटर बैलेंस। भाई ऑस्मोसिस होती है तो वाटर के लिए ही बोलते हैं, डिफ्यूजन गैस के लिए बोलते हैं जनरली। ठीक है, तो ऑस्मोसिस में हम क्या बोलते हैं कि वाटर का, तो वाटर का रेगुलेशन करता है, यानी कि बॉडी के अंदर पानी की कमी ना हो, अधिकता ना हो, तो वाटर बैलेंस बना रहे, तो उसके लिए भी ये फ्लेम सेल काम करते हैं। तो याद रखिए, क्वेश्चन आ सकता है आपका कि फ्लेम सेल्स किस में पाई जा रही है, तो Platyhelminthes में पाई जा रही है फ्लेम सेल्स। ठीक है, Platyhelminthes के सदस्यों में पाई जाएगी फ्लेम सेल्स। इसके लिए प्रोटोनेफ्रिडिया या सोलिनोसाइट्स वर्ड भी यूज करते हैं फ्लेम सेल्स के लिए। आगे बात करते हैं कि सेगमेंटेशन बॉडी में है या नहीं है, तो बोल रहे हैं कि अब्सेंट है, नहीं पाया जाते, यानी कि बॉडी ऐसे सेगमेंट्स में डिवाइड है या नहीं है, तो बोल रहे हैं कि नहीं, डिवाइड नहीं है, लेकिन एक्सेप्शन क्या है, Taenia. तो लेकिन हम भी क्या बात कर रहे हैं कि हम खाली सेगमेंटेशन बोला है, भाई यहाँ पे सेगमेंटेशन तो है लेकिन ट्रू सेगमेंटेशन जिसके लिए बोलते हैं मेटामेरिज्म या मेटामेरिक सेगमेंट है। तो देखो सेगमेंट तो है Taenia में, फीताकृमि में ऐसे सेगमेंट तो हैं, लेकिन ट्रू सेगमेंटेशन मेटामेरिक सेगमेंट नहीं है। क्योंकि मेटामेरिक सेगमेंट क्या होते हैं, मेटामेरिक सेगमेंट जैसे हमने बोला कि एक सेगमेंट ये रहा बॉडी का, तो इसके पीछे इस तरीके से पीछे पीछे बनता चला जाएगा। जैसे हमने पहले भी कहा था कि एक लाइन लगी हुई है बच्चों की, जिसमें एक एक बच्चा लाइन के पीछे पीछे आता जा रहा है, तो लाइन पीछे से बढ़ रही है, इस तरीके से सेगमेंट बढ़ता है तो बोलते हैं ट्रू मेटामेरिज्म। क्या बोलते हैं उसके लिए, उसके लिए बोलते हैं मेटामेरिक सेगमेंट या मेटामेरिज्म बोलते हैं। ठीक है, इस प्रोसेस को मेटामेरिज्म कहते हैं। लेकिन ऐसा मान लीजिए कि अब लाइन लगी हुई है और एक बच्चा क्या करता है, आगे से पहले वाले बच्चे को छोड़ के उसके पीछे से लग जाता है, तो बाकी बच्चे पीछे हो जा रहे हैं, फिर बच्चा कोई आगे आ रहा, बीच में लग जा रहा, फिर बा, बाकी बच्चे पीछे हो जा रहे हैं। ठीक है, इस तरह का जो सेगमेंट यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे जो सेगमेंटेशन होता है, जैसे यहाँ पे ऊपर का फर्स्ट पोर्शन होता है तो नेक वाला जो रीजन है वहाँ से सेगमेंट बनते रहते हैं और ये पीछे की तरफ चलता रहता है। तो यहाँ पर सेगमेंटेशन तो है Taenia के अंदर, सिर्फ Taenia में, बाकी और किसी में नहीं है। Liver fluke देखोगे सीधा नॉर्मल है, तो इसको क्या बोलते हैं, स्यूडो सेगमेंटेशन कहते हैं, स्यूडो स्यूडो मेटामेरिज्म कहते हैं सेगमेंटेशन। रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो बाइसेक्सुअल यानी कि मेल और फीमेल एक ही बॉडी पे है, मेल और फीमेल ऑर्गन एक ही बॉडी में है। ठीक है, एनसीईआरटी ने लिखा है sexes are not not separate, means separate नहीं है, एक ही बॉडी में मेल और फीमेल है, बाइसेक्सुअल हर्माफ्रोडाइट है। ठीक है, फर्टिलाइजेशन क्रॉस एंड इंटरनल, यानी कि क्रॉस का मतलब बाइसेक्सुअल होते हुए भी आपस में ना करके एक उसी में ना करके एक बॉडी में अलग अलग ऑर्गेनिज्म के बीच में ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है, क्रॉस होता है अलग अलग में। इंटरनल, इंटरनल मतलब बॉडी के अंदर हो रहा है, भाई समुद्र में तो रह नहीं रहा है ये, यहाँ पे मोस्टली क्या एंडो पैरासाइट है, तो बॉडी के अंदर हो रहा है उनके, ठीक है। डेवलपमेंट, डेवलपमेंट कैसा, इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट का मतलब लार्वा बनेगा, और लार्वा बोल रहा है मैनी लार्वल स्टेज। जैसे हम Liver fluke की बात करते हैं, Liver fluke, ठीक है, फैशियोला जो शीप में रहता है, उसके कम से कम ये मान के चलिए कि उसमें अप्रोक्सीमेट पाँच लार्वल स्टेज आ जाती हैं उसके अंदर, अलग अलग लार्वा स्टेज आती है। एक लार्वा स्टेज मान लीजिए स्टार्टिंग में आई है लीवर उसके Liver fluke की शीप के अंदर है, वहाँ से निकल के मान लीजिए मिट्टी में आया है, पानी में अलग आएगा, फिर एक स्नेल होता है इसका होस्ट, ठीक है। शीप जो होती है Liver fluke के जो होस्ट होते हैं दो होते हैं, Taenia के भी दो हैं। Liver fluke के एक कौन है, Liver fluke का एक तो शीप होगी, एक स्नेल होता है, मोलस्क होता है, एक लिमुलस, एक मतलब सॉरी एक मोलस्क होता है, उसके अंदर क्या है वो अपनी लाइफ साइकिल कुछ गुजारता है। तो अलग अलग स्टेज है, ठीक है। लार्वा, कई तरह के लार्वा बनते हैं, पानी में अलग तरह का बन रहा है, मिट्टी में अलग, आ, उस मोलस्क का मोलस्क जो है शेल उसके अंदर अलग बन रहा है, वहाँ से निकला अलग फॉर्म बनी, फिर दोबारा शीप में अलग फॉर्म आई, तो कई तरीके की लार्वल स्टेज आती हैं, ठीक है, कई तरह की लार्वल स्टेज आती है। क्यों? क्योंकि इसको अपने आप को सर्वाइव कराने के लिए इतनी ज़्यादा फॉर्म्स में डेवलप करना पड़ता है अपने आप को, क्योंकि भाई इनके होस्ट इस तरीके के, एक ज़मीन पर रहने वाला, एक पानी में रहने वाला, तो वहाँ तक पहुँचने के लिए इनके लार्वल स्टेज ही बहुत ज़्यादा है, ठीक है। बहुत सारी लार्वल स्टेज है पाई जाती हैं। एग्जाम्पल जो बोल रहे हैं Planaria, Taenia, फैसियोला। Planaria जो है, Planaria आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है, जिसके अंदर रीजनरेशन की पावर पाई जाती है, ठीक है। अगर बॉडी कई पार्ट्स में कट हो जाए तो हर एक पार्ट नए ऑर्गेनिज्म को जन्म देता है, तो Planaria है वो। Taenia की बात कर रहे थे हम, Taenia कहाँ होता है भाई, बताया था कि इसके दो होस्ट होते हैं, प्राइमरी होस्ट, सेकेंडरी होस्ट। एक आदमी हो गया मैन, दूसरा हो गया कौन, पिग हो गया सुअर, उसके अंदर। तो ये ऐसे आदमियों में जो मिल जाता है जनरली, जो कि पिग सुअर का जो मीट खाते हैं उनके अंदर मिल सकता है। ऐसा नहीं कि हमेशा मिलेगा ही, जो सुअर का मीट अच्छी तरीके से पका के नहीं खाते हैं उनके अंदर इसके मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो उनके बॉडी के अंदर रहता है, उसको मीट खाते हैं तो इनके अंदर पहुंच जाता है, ठीक है, आदमी के अंदर पहुंच जाता है, वहाँ पे लंबा होता है, लंबाई बढ़ती है।
जो Taenia सोलियम की लंबाई बढ़ती है और जब लंबा काफ़ी हो जाता है तो उसके सेगमेंट्स, जो सेगमेंट होते हैं ना इसके, अभी Taenia के बोले सेगमेंट, कुछ लास्ट के सेगमेंट जो है टूट टूट के जो मल होता है यानी कि जो एक्सक्रीटा होता है उसके थ्रू बाहर आ जाते हैं। और जब सुअर वगैरह ये गंदी वंदी इस तरह एक्सक्रीटा खाता है तो वो जो जो इसके स्पोर्ट्स वगैरह हैं, जो टुकड़े थे वो कहाँ पर, वो दोबारा से सुअर के अंदर चले जाते हैं। इस तरीके से ये साइकिल चलती रहती है। ठीक है, तो ये था क्या Taenia. ऐसे ही फैसियोला की बात की थी हमने, Liver fluke की, इसके भी दो होस्ट हैं, कौन से बताए थे अभी, एक तो शीप, शीप के लीवर में रहता है और दूसरा है जो मोलस्क होता है शेल, उसमें रहता है। तो ये थे, ठीक है, तो ये था पूरा पूरा Platyhelminthes किया। तो इस लेक्चर में अगर कोई भी आपको चीज़ समझ में ना आई हो या कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करें, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। ठीक है, इस लेक्चर में इतना ही, आगे के लेक्चर में हम बात करेंगे नेक्स्ट आने वाले फाइलम्स की। Thank you.